वेलकम बैक आएक आपके वीडियो में रेविट करने वाले हैं फेडरल बंक के लिष्टा क्रेडिट काड के बारे में benefit फीचर तो वीडियो में कबखक करेंगे कैसा काड है लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए क्या प्रएड क्या फिकी फुल डिटेल के साथ में इस वीडियो क्रेजिट कार्ड एक कर आपको प्रॉपते को też 27 जुने के सांग कर लेते हैं तो आपको यह क्रेजियर करेख से लेकर अपको फाइनिये पर से यह निर्वर करेगा आपको बैंक के साथ रिलेशन पर अगर आपके बैंक के साथ रिलेशन अच्छे हैं तो आपको 0.49% तक का फाइनिंशल चार्ज लगेगा अगर आपके खराब है तो 5.88% तक चाह सकता है इसके अलावा आपके सिविल स्कोर पर डिपेंड करेगा कि आपको कितना फाइनिंशल चार्जे पे करने पड़ेंगे अगर आप इस क्रेडिक काड के ड्यू टाइप डिपेंड नहीं करने हैं आपकरें इस क्रेडिक काड़ के रिवार्ट पॉइंट नोगी तो इस क्रेडिक काड़ पर आपको ट्रेवल और एंटर्टैन्मेंट पर 3 एक्स रिवार्ट पर फेर्मूबी टिकट का एक महिने में एक बार इस बनपिट कॉप्ड ले पाएंगे एक परसेंट का आपको फ्योंचाचाज वेवन मिलेगा, फेट डिलाइट ओफर के तैट आपको 15 परसेंट का डिसकाउंट मिलेगा, बैंक के पाटनर रेश्टोरेंटों पर, इस काड़ पर आपको वीजा के छोटे मोटे वेनिफिट आपको मिल जाएंगे, एरपोर्ट लॉ तो यहां पर 2 परसेंट आपको फोरेंग कर नेसाीट काड़ करेंगे तो इस पर आपको काड़ करना पड़ेगा, और थ्यक्रेट काड़ के पाटों में इसे ज़्यादा आता है, इंडिया का निवासी होना चीए अगर आप करेंगे तो आपको किसी भी तरीके का चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा इस क्रेडिट कर्ड के लिए उसके बाद अगर आप इस कार्ड को एपलाई करते हैं तो तीन हजार रुपय प्लस घ्ष्टी इसका आपको एनवर फीज पे पर देंगे तो आपकी जो एनवर फीज है वो वे आफ कर दी जाएगी मेरी अपेनिंग के अगर इस क्रेडिट कार्ड पर मैं बात करूं जब तक ये कार्ड फिरी था तब तक अच्छा था उसके बाद बैनिफिट ठीक ठाक है बाट इसके जो फीज है बहुत जादा है बै मेरी दीवी इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना अगर मेनत पसंद आई है तो मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम मिलते हैं नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ तब तक के लिए धन्यवाद हापणना क्या लगी